नमस्कार दोस्तों, मैं श्रवण विश्नोई आप सभी का Mission Gyan में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। देखिएगा मित्रों, आज हम जो बात करेंगे आपके प्रत्यय प्रकरण के बारे में बात कर रहे थे। प्रत्यय प्रकरण में पहले हमने परिभाषा और कुछ नियमों के बारे में अध्ययन कर लिया था। तो परिभाषा क्या थी, नियम कौन-कौन से थे, किस प्रकार से प्रत्यय जुड़ते हैं शब्दों के साथ में और क्या-क्या परिवर्तन देखने को मिलता है हमारे को, उसके बारे में हमने अध्ययन कर लिया। अब आज हम जो बात करेंगे इस प्रकरण के अंतर्गत, चैप्टर के अंतर्गत, वो करेंगे प्रत्यय के प्रकारों के बारे में बात करेंगे। तो पेन कॉपी साथ में लेके बैठ जाना भाई, जमा झम और भमा बम लिखते रहना, साथ साथ में समझते रहना। देखो, सबसे पहले बात तो आते हैं प्रत्यय के प्रकार। तो हिंदी में प्रत्यय के प्रकारों की संख्या पूछे तो हमारे को दो प्रकार होते हैं भाई। कितने प्रकार होते हैं हमारे प्रत्यय हिंदी में? दो प्रकार के होते हैं। <clears throat> एक तो होता है कृदंत प्रत्यय और दूसरा होता है तद्धित प्रत्यय। कौन सा? कृदंत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय, दो प्रकार के प्रत्यय होते हैं। तो कृदंत प्रत्यय किसे कहते हैं और तद्धित प्रत्यय किसे कहते हैं? कृदंत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय में थोड़ा सा अंतर देखने को मिलता है। वो अंतर क्या होता है कि जब आपको क्या मिलेगा भाई, <clears throat> क्या मिलेगा? धातु या क्रिया। क्या मिलेगा? धातु या क्रिया के साथ में कोई प्रत्यय जुड़ता है और नए शब्दों का निर्माण करता है तो हम उसको कहते हैं कृदंत प्रत्यय। और जब संज्ञा सर्वनाम विशेषण क्रिया के साथ में, किसके साथ में? संज्ञा सर्वनाम और विशेषण के साथ में प्रत्यय जुड़ता है तो हम उसको क्या कहते हैं? तद्धित प्रत्यय कहते हैं। अर्थात शब्दों के साथ में जुड़ता है तो तद्धित प्रत्यय कहा जाता है और धातु या क्रिया पद के साथ में कोई प्रत्यय जुड़ता है तो कृदंत प्रत्यय कहलाता है। ठीक है, अब आता है देखो, जैसे हमने लिखा कृदंत प्रत्यय के अंदर धातु में, जैसे मैंने लिखा चल के साथ में ना जुड़ा तो क्या बन जाता है? चलना बन जाता है। क्या बन जाता है? चलना। उसी प्रकार मान लो पढ़ और उसके साथ में आपने ना जोड़ा तो क्या बन जाता है? पढ़ना। क्या बन जाता है? पढ़ना। उसी प्रकार जैसे आ जाता है नई, क्या बन गया? नई के साथ में आपने जोड़ा अक तो क्या बन जाता है? नायक बन जाता है। क्या बनता है? नायक। गई के साथ में अक जोड़ा तो क्या बन जाता है? गायक बन जाता है। तो जब आपको कोई ना कोई प्रत्यय जुड़ेगा लेकिन मूल रूप में धातु या क्रिया होती है उसको हम क्या कहते हैं? कृदंत प्रत्यय के नाम से जानते हैं। और तद्धित प्रत्यय देखो, संज्ञा सर्वनाम विशेषण अर्थात शब्दों के साथ में प्रत्यय जुड़ता है तो कौन सा कहलाता है हमारा? तद्धित प्रत्यय कहलाता है। कौन सा है? तद्धित प्रत्यय के बारे में बात होती है। <clears throat> अब तद्धित प्रत्यय किस प्रकार से होता है? जैसे मैंने शब्द लिखा समाज, और समाज के साथ में हम एक जोड़ते हैं तो क्या बनता है? सामाजिक बनता है। क्या बनेगा? सामाजिक बनेगा। मित्रों देखो, समाज शब्द है वो संज्ञा शब्द है। क्या है? संज्ञा शब्द है। उसी प्रकार मैंने लिखा अपना, और अपना के साथ में पन जोड़ो तो क्या बन जाता है? अपनापन। क्या बन जाता है? अपनापन। और कैसा पन? अपनापन। अपना के साथ में त्व जोड़ते तो बन जाता है अपनत्व। क्या बन जाता है? अपनत्व बन जाता है, अर्थात वहां पर सर्वनाम के साथ में आता है। और यदि सुंदर के साथ में, क्या सुंदर के साथ में ता जोड़ते हो तो क्या बनता है? सुंदरता। क्या बनता है? सुंदरता बन जाता है। तो संज्ञा सर्वनाम विशेषण के साथ में प्रत्यय जुड़कर नए शब्दों का निर्माण करता है, उसे हम क्या कहते हैं? तद्धित प्रत्यय कहते हैं। क्या कहते हैं? तद्धित प्रत्यय कहते हैं। अब हम सबसे पहले बात करेंगे मित्रों आपके कौन सा कृदंत प्रत्यय के प्रकारों के बारे में। और इसमें आता है कर्तरीवाचक। कौन सा होता है? कर्तरीवाचक कृदंत प्रत्यय होता है। कर्तरीवाचक क्रम कर्तरीवाचक कृदंत प्रत्यय किसे कहा जाता है कि जब धातु जब धातु या क्रिया के साथ क्रिया के साथ में क्या जुड़ता है? प्रत्यय जुड़ता है और कर्ता का बोध करवाए। किसका? कर्ता का बोध करवाए, बोध करवाए, उसे हम कौन सा प्रत्यय कहते हैं? कर्तरीवाचक कृदंत प्रत्यय कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? कर्तरीवाचक कृदंत प्रत्यय के नाम से जाना जाता है। मित्रों ध्यान रखना, कर्तरीवाचक कृदंत प्रत्यय के अंतर्गत आपको ध्यान रखना है कि मूल रूप में हमारे को क्या दिखाई देगा भाई? मूल रूप में आपको दिखाई देगा संज्ञा या सर्वनाम शब्द नहीं दिखाई देगा। क्या संज्ञा या सर्वनाम दिखाई नहीं देगा? क्या रूप दिखाई देगा? धातु या क्रिया दिखाई देती है, उसके साथ में क्या दिखाई देता है? प्रत्यय दिखाई देता है। जैसे शब्द आ जाता है लेखक, गायक, पाठक, नायक। क्या है? नायक। ठीक है, लेखक अर्थात लिखने वाला, अक प्रत्यय जुड़ा हुआ ध्यान है। गायक यानी गाने वाला, पाठक यानी पढ़ने वाला, क्या पढ़ने वाला। उसी प्रकार जैसे आ जाता है नायक यानी अभिनय करने वाला, कौन सा? अभिनय करने वाला। जैसे आ जाता है अक्कड़ प्रत्यय आ जाता है तो घुमक्कड़, भुलक्कड़, क्या भुलक्कड़, कुदक्कड़, अर्थात कौन सा हो जाता है हमारा? कर्तरीवाचक कृदंत प्रत्यय हो जाता है। कौन सा? कर्तरीवाचक कृदंत प्रत्यय। कहने का मतलब है धातु या क्रिया के साथ में कोई प्रत्यय जुड़ेगा और प्रत्यय जुड़ने के बाद किसका बोध करवाता है? कर्ता का बोध करवाता है, वही क्या कहलाता है? कर्तरीवाचक कृदंत प्रत्यय कहलाता है। तो अक्कड़ प्रत्यय में क्या आ जाता है? भुलक्कड़, कुदक्कड़, घुमक्कड़। क्या हो जाता है? घुमक्कड़। इस प्रकार शब्दों का प्रयोग किया जाता है। ठीक है भाई, नेक्स्ट बात हम इसके अंतर्गत आपके करते हैं कौन से प्रत्यय के अंतर्गत? कृदंत प्रत्यय के अंतर्गत बात करूं मैं आपसे तो कृदंत प्रत्यय के अंतर अंतर्गत और भी प्रत्यय कुछ जुड़ते हैं। जैसे हम आक प्रत्यय कहते हैं। कौन सा आक प्रत्यय कहते हैं? जैसे तैराक हो जाता है। क्या हो जाता है? तैराक में मूल शब्द क्या होता है? तैरना। क्या हो जाता है भाई? तैरना मूल शब्द होता है और उससे क्या बन जाता है? तैराक शब्द बन जाता है। ठीक है, नेक्स्ट बात हम इसके अंतर्गत करते हैं आपके तेरह के बाद में, तो वो आता है कौन सा प्रत्यय आता है? आकू प्रत्यय। जैसे लड़ाकू होता है, पढ़ाकू होता है, और आड़ी जैसे खिलाड़ी होता है, अनाड़ी होता है, कबाड़ी होता है, झगड़ालू होता है, लजालू होता है, ईर्ष्यालु होता है, यानी ईयल प्रत्यय भी होता है, अकड़ प्रत्यय भी होता है, आक प्रत्यय भी होता है, आका प्रत्यय भी होता है। कौन सा प्रत्यय? आका प्रत्यय भी माना जाता है। ठीक है, तो आक, आका, अकड़, कौन सा? आक, आका, अकड़ प्रत्यय से निर्मित होकर कुछ शब्दों का निर्माण होता है, वो कौन सा कहलाता है? कर्तरीवाचक कृदंत प्रत्यय हमारा कहलाता है। कौन सा है? कर्तरीवाचक कृदंत प्रत्यय कहलाता है। ठीक है भाई, और नेक्स्ट बात इसके अंतर्गत दूसरा आता है, वो कौन सा आता है? हमारा क्रमवाचक कृदंत प्रत्यय आता है। कौन सा आता है? क्रमवाचक कृदंत प्रत्यय आता है। उसके अंतर्गत आता है जैसे खिलौना आता है, बिछोना आता है। क्या आता है? खिलौना आ जाता है, बिछोना आ जाता है। कौन सा? खिलौना, या हम किस नाम से जानते हैं? बिछोना, यानी ओना प्रत्यय। कौन सा प्रत्यय है? ओना प्रत्यय जुड़ता है, जैसे खिलौना, बिछोना, बिछोना, खिलौना और बिछोना। जैसे आ जाता है गाना और खाना। क्या गाना? वह गाना गाता है कि क्या गाता है? गाना गाता है। वह खाना खाता है कि क्या खाता है कि खाना खाता है। अर्थात ना प्रत्यय जुड़ा हुआ है। कौन सा प्रत्यय है? ना प्रत्यय। खेलना के साथ में ओना तो खिलौना, और बिछाना के साथ में ओना तो क्या बन जाता है? बिछोना। क्या बन जाता है? बिछोना। अर्थात इसकी परिभाषा क्या बनेगी हमारे मित्रों? तो परिभाषा ध्यान रखना कि परिभाषा बनती है कि धातु या क्रिया के साथ में प्रत्यय जुड़कर कर्म का बोध करवाता है। किसका बोध करवाता है? कर्म का बोध करवाता है। उसे हम क्या कहते हैं? कर्मवाचक कृदंत प्रत्यय के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट आता है, ये भाव है, ध्यान रखना भाई, करणवाचक। कौन सा है? करणवाचक प्रत्यय। तो करणवाचक कृदंत प्रत्यय होता है। करणवाचक कृदंत प्रत्यय कौन सा कहलाता है भाई? भाववाचक है ये। करणवाचक कृदंत प्रत्यय का मतलब होता है करण का साधन या माध्यम का प्रयोग होता है। जैसे कतरनी, क्या होता है? धातु या क्रिया के साथ में प्रत्यय जुड़ता है। किसके साथ में? धातु या क्रिया के साथ में। धातु या क्रिया के साथ में प्रत्यय जुड़कर प्रत्यय जुड़कर साधन या माध्यम का बोध करवाता है। साधन या हम कह सकते हैं माध्यम, कौन सा? साधन या माध्यम का प्रयोग होता है, या हम कह सकते हैं उपकरण का। किसका होता है? उपकरणों का प्रयोग होता है या माध्यम सहायता ली जाती है, उसे हम क्या कहते हैं? करणवाचक कृदंत प्रत्यय कहते हैं। जैसे कतरनी काटने के काम आती है, कौन सी कतरनी? सूंघनी सूंघने के काम आती है, मथनी मथने के काम आती है, बेलन यानी बेलने के काम आता है। तो कौन सा कहलाता है? हमारा करणवाचक कृदंत प्रत्यय कहलाता है। जैसे कतरनी, मथनी, बेलन, सूंघनी, क्या सूंघनी आदि इस प्रकार के प्रयोग होते हैं। वो किसमें होता है? करणवाचक के अंतर्गत होता है। किसमें होता है? करणवाचक में। भाववाचक में क्या होता है कि धातु या क्रिया के साथ में प्रत्यय जुड़कर भाव का बोध करवाता है। किसका बोध करवाता है मित्रों? भाव का बोध करवाता है। भाव का मतलब होता है संवेग। क्या होता है? संवेग। क्या भाव दिखाई देता है हमारे को? भाव दिखाई नहीं देता है, तो वो किस में जाएगा? हमारा भाववाचक कृदंत प्रत्यय के अंतर्गत जाता है। जैसे हम कहते हैं मिलाप, क्या बोलते हैं मित्रों? मिलाप बोलते हैं। तो मिलाप मिलना क्रिया है और आप इसमें प्रत्यय जुड़ा तो क्या बन जाता है? मिलाप बन जाता है। नेक्स्ट आप इसके अंतर्गत कहते हैं घुमाव। क्या कहते हो? घुमाव। तो घूमना क्रिया होती है और आव प्रत्यय जुड़ जाता है तो क्या बन जाता है? घुमाव बन जाता है। जैसे लूटना, लूटना के साथ में ए जोड़ते हो तो क्या बन जाता है? लूट बन जाता है। क्या बन जाता है? लूट। उसी प्रकार चढ़ना के साथ में क्या जोड़ोगे? आओ, तो बन जाता है चढ़ाव। घूमना के साथ में आओ जोड़ते तो घुमाओ। जैसे ढलाव, उतारना, उतरना, इस प्रकार शब्दों का प्रयोग करते हैं तो वो कौन सा कहलाता है? भाववाचक क्रिया कहलाती। कौन सी कहलाती है? हमारी भाववाचक प्रत्यय कहलाता है। जैसे कह सकते हो आप, चलन हो जाता है, गबन हो जाता है, बंधन हो जाता है, तरण हो जाता है, रचना हो जाती, सूचना, मिलना, वेदना, ये सारे किसके अंतर्गत जाते हैं? हमारे भाववाचक के अंतर्गत जाते हैं मित्रों। किस में जाते हैं? भाववाचक के अंतर्गत जाते हैं। विलाप आता है, घुमाव आता है, लड़ाई आती है, बुलावा आता है, सजावट आता है, मिलावट आता है, घबराहट आता है, कसौटी है, बनोटी है, इस प्रकार शब्दों का प्रयोग किसके अंतर्गत होता है? भाववाचक के अंतर्गत किया जाता है। किसमें हो जाता है? जैसे कसौटी है, मिलाप है, कौन सा है? मिलाप है, घुमाव है, घुमाव है, ठीक है, चढ़ाव है, चढ़ाव, चढ़ाव है, विलाप है, क्या है? विलाप है। देखो भाव कभी दिखाई नहीं देते हमारे को, सिर्फ महसूस किया जाता है। क्या किया जाता है? महसूस किया जाता है, अर्थात भाववाचक प्रत्यय कहलाते हैं। तो मूल रूप धातु या क्रिया का होना चाहिए और उसके साथ में कोई ना कोई प्रत्यय जुड़ा रहता है। क्रियावाचक कृदंत प्रत्यय में ध्यान रखना, क्रियावाचक में धातु या क्रिया के साथ में प्रत्यय जुड़कर क्रिया का बोध करवाता है। जैसे हमने इसके अंतर्गत देखो कर्तरीवाचक में क्या लिखा था? पालनहार, पालने वाला, क्या? पालनहार, राखनहार और चाखनहार, रखने वाला, पालने वाला, चखने वाला, पढ़ने वाला, पढ़ने वाला ध्यान रखना कौन सा कहलाता है? कर्तरीवाचक कहलाता है। और पढ़ता हुआ क्या आ जाए? पढ़ता हुआ, पढ़ते हुए और पढ़ती हुई। उसी प्रकार आ जाता है खाता हुआ, खाते हुए, खाती हुई, लिखता हुआ, लिखती हुई, लिखते हुए। तो ये सारे किसके बोध करवाते हैं? हमारे क्रियावाचक कृदंत प्रत्यय के बोध करवाते हैं। यानी पढ़ना क्रिया है, लिखना क्रिया है, खाना क्रिया है, सोना क्रिया है। ये सारी क्रिया के साथ में कोई प्रत्यय जुड़कर फिर भी क्रिया का बोध करवाता है, उसे हम क्या कहते हैं? कर्तरीवाचक कृदंत प्रत्यय के नाम से जानते हैं। कौन सा? कर्तरीवाचक कृदंत प्रत्यय के नाम से जाना जाता है। फिर आता है तदित प्रत्यय। कौन सा प्रत्यय आता है भाई? तदित प्रत्यय। और तदित प्रत्यय के कितने प्रकार होते हैं मित्रों? सात प्रकार होते हैं। तदित में हमने पढ़ा था कि संज्ञा सर्वनाम विशेषण के साथ में कोई प्रत्यय जुड़ेगा और संज्ञा सर्वनाम विशेषण के साथ में प्रत्यय जुड़कर कर्ता का बोध करवाता है। किसका बोध करवाता है? कर्ता का बोध करवाता है। तो वहां पर हम किस नाम से जानेंगे? कर्तरीवाचक कृदंत प्रत्यय के नाम से जाना जाता है। जैसे कर्तरीवाचक कृदंत प्रत्यय का तात्पर्य यहां पर हमारा ये हो गया क्या, जैसे सुनार, क्या शब्द है? सुनार शब्द है। लुहार, लुहार, कुंभार, क्या है? कुम्हार। शब्द बोलते हो आप कुम्हार, क्या है? कुम्हार। तेली, माली, ठीक है, आदि। देखो सोने का काम करने वाला क्या कहलाता है? सुनार। मूल शब्द क्या है? सोना है, लोहा है, कुंभ है। क्या है? कुंभ यानी घड़ा। तो इनके अंतर्गत ये किसके साथ में जुड़ रहे हैं? कर्ता यानी संज्ञा सर्वनाम विशेषण के साथ में जुड़कर कर्ता का बोध करवा रहे। किसका बोध करवा रहे? कर्ता का बोध करवा रहे। तो कौन सा कहलाता है हमारा? कर्तरीवाचक कृदंत प्रत्यय के नाम से जाना जाता है। फिर आ गया भाववाचक। अब देखो भाववाचक हमारा किसके अंतर्गत था? भाववाचक इसमें कृदंत प्रत्यय में भी था और भाववाचक तदित प्रत्यय में भी था। इसमें हमारे को मिलेगा वो क्या मिलेगा? संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण। संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के साथ में क्या जुड़ता है मित्रों? प्रत्यय जुड़ता है और भाव का बोध करवाता है। जैसे मैंने कहा वीर के साथ में ता जुड़ा, वीर के साथ में ता जुड़ा तो क्या बन जाता है? वीरता। कायर के साथ में, कायर के साथ में ता जुड़ेगा तो क्या बन जाता है? कायरता। क्या जुड़ता है? कायरता बन जाता है। उसी प्रकार जैसे मधुर के साथ में, किसके साथ में? मधुर के साथ में यह जोड़ोगे तो क्या बन जाता है? माधुर्य। क्या बन जाएगा? माधुर्य बन जाता है। उसी प्रकार सुंदर के साथ में, सुंदर के साथ में यह जोड़ दो तो क्या बन जाता है? सौंदर्य। क्या बन जाता है? सौंदर्य बन जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको ध्यान में रखना है कि भाव क्या सौंदर्य दिखाई देता है क्या? अरे सुंदर व्यक्ति दिखाई देता है, मधुर वाणी दिखाई नहीं देती हमारे को, मधुर बोलते हुए देखे हुए व्यक्ति को कहते हैं हम। क्या मधुर किस आकार में बोल रहा है? पंखे के आकार में बोल रहा है क्या? कोई आकार आकृति पता चलता है कि मधुर बोल रहा है? नहीं, वो हमारे को पुरुष दिखाई देता है, यानी स्त्री पुरुष जो भी होता है वो दिखाई दे रहा है। कायर व्यक्ति दिखाई देता है, कायर पुरुष दिखाई देता है, वीर पुरुष दिखाई देता है, लेकिन वीरता और कायरता का कोई आकार और आकृति नहीं होता है। फिर आता है स्त्रीवाचक। स्त्रीवाचक क्या कि शब्दों के साथ में प्रत्यय जुड़कर स्त्री जाति का बोध करवाता है। जैसे सेठानी, सेठ के साथ में आनी जुड़ता है तो क्या बनता है? सेठानी। देवर के साथ में आनी जुड़ता है तो देवरानी। कौन सी रानी? क्या देवरानी। उसी प्रकार चौधरी के साथ में आइन जुड़ता है तो चौधराइन। क्या बनता है? चौधराइन बनता है। चौधराइन, चौधरानी नहीं बनता। ठाकुर के साथ में तो ठकुराइन बनता है। क्या बनता है? ठकुराइन बनता है। ठीक है, तो उसी प्रकार आपको किसी भी शब्द के साथ में जुड़ता है और आगे स्त्री जाति का बोध होता है, वो कौन सा कहलाता है? स्त्रीवाचक तदित प्रत्यय कहलाता है। कौन सा प्रत्यय? तदित प्रत्यय कहलाता है। उनतावाचक, उनता का मतलब होता है लघुता। क्या है? लघुतावाचक। लघुता का मतलब होता है छोटा। छोटा कैसे हो जाता है भाई? जैसे रस्सा बड़ा होता है, रस्सी छोटी होती है। क्या होती है? रस्सी। रस्सा बड़ा होता है, रस्सी छोटी होती है। डिब्बा, डिबिया, क्या होता है? डिबिया। डिब्बा बड़ा होता है, डिबिया छोटी होती है। उसी प्रकार खटिया, खाट बड़ी होती है, खटिया छोटी होती है। सांप बड़ा होता है, संपोला, संपोला अर्थात सांप के बच्चे हो जाते हैं। उसी प्रकार लोटा बड़ा होता है, लुटिया छोटी होती है। क्या होती है? लुटिया छोटी होती है। खाट से खटिया, लुटिया, घटिया, क्या हो जाता है? खटिया, ये घटिया नहीं खटिया है खाट से। फिर आ जाता है आपके नाला से क्या बनता है भाई? नाली। नाला सोपारा नहीं है, क्या है? नाली बन जाता है। टोकरा से टोकरी बन जाता है। टोकरा बड़ा होता है, टोकरी बड़ी होती है, छोटी छोटी। थाला से, थाल से क्या बनता है? थाली बन जाता है। क्या बनता है? थाली बन जाता है। तो बड़ा रूप है, बड़े को छोटे का रूप बनाया जाता है। अपत्यवाचक अर्थात जिसको हम क्या बोलते हैं? संतानवाचक बोलते हैं मित्रों। कौन सा बोलते हैं? संतानवाचक। जैसे मैंने कहा था वासुदेव, वासुदेव में मूल शब्द है वसुदेव। क्या है? वसुदेव के साथ में ए जुड़ता है तो क्या बन जाता है? वासुदेव। तो वसुदेव के संतान क्या कहलाती है? वासुदेव, अर्थात श्री कृष्ण। वासुदेव श्री कृष्ण, वसुदेव श्री कृष्ण के पिता। क्या? श्री कृष्ण के पिता। फिर आ जाता है गांगे। क्या होता है? गांगे। गंगा की पुत्र क्या कहलाई? गांगे। दाशरथी, दाशरथी तो दशरथ की संतान क्या कहलाती है? दाशरथी। जानकी, जानकी तो जानकी यानी जनक की पुत्री क्या कहलाती है? जानकी कहलाती है। राधे, राधा के, राधा का पुत्र क्या कहलाता है? राधे कहलाता है। उसी प्रकार हम बात करते हैं आपके कुंती का पुत्र क्या कहलाता है? कौंते कहलाता है। कुंती के साथ में ए जुड़ता है तो क्या बन जाता है? कौंते कहलाता है। कौमार्य, कुमार का पुत्र यानी कुमार्य, राजा का पुत्र क्या कहलाता है? कौमार्य कहलाता है। तो जब आप किसी भी शब्द के साथ में प्रत्यय जोड़ते हो और आगे संतान का बोध करवाता है, वह कौन सा कहलाएगा? अप्रत्ययवाचक या हमको संतान बोधक के नाम से जानते हैं। गुणवाचक, गुणवाचक के अंतर्गत ध्यान रखना कि संज्ञा या सर्वनाम विशेषण के साथ में प्रत्यय जोड़कर गुण का बोध करवाता है, जैसे भारतीय, राष्ट्रीय, या हम बोल सकते हैं शक्तिशाली, शक्तिशाली, बुद्धिमान, बुद्धिमान, कौन सा मान? बुद्धिमान। तो यहाँ पर उसका गुण के बारे में बताया जाता है। अंतिम आ जाता है संबंध बोधक। तो संज्ञा सर्वनाम विशेषण के साथ में प्रत्यय जोड़ संबंधता का बोध करवाता है, जैसे चचेरा, ममेरा, फूफेरा, फूफेरा, ननदोई, ननदोई, बहनोई, क्या बनता है? बहनोई। तो इस प्रकार से हमारे को ध्यान में रखना कि हमने प्रत्यय के अंतर्गत क्या-क्या चीजें पढ़ी। एक बात तो ध्यान रखना कि कृदंत प्रत्यय कौन-कौन से होते हैं, तद्धित प्रत्यय कौन-कौन से होते हैं। एक बार मैं पुनः बता देता हूं आपको स्पीड के साथ में ध्यान रखना कि प्रत्यय के अंतर्गत दो प्रकार के होते हैं, एक तो कृदंत प्रत्यय, दूसरा तद्धित प्रत्यय। कृदंत प्रत्यय और कौन सा है? तद्धित प्रत्यय है। कृदंत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। कृदंत प्रत्यय का मतलब क्या होता है? धातु या क्रिया के साथ में प्रत्यय जुड़ता है तो कृदंत प्रत्यय, और जब संज्ञा सर्वनाम विशेषण अर्थात शब्दों के साथ में प्रत्यय जुड़ता है तो तद्धित प्रत्यय। सीधी परिभाषा पूछी गई, ध्यान रखना कि संज्ञा सर्वनाम विशेषण के साथ में जब प्रत्यय नहीं, प्रत्यय जुड़ता है, नहीं जुड़ता है तो कौन सा प्रत्यय कहलाता है? तो कृदंत प्रत्यय कहलाता है। और जुड़ता है तो क्या कहलाता है? तद्धित प्रत्यय कहलाता है। कौन सा प्रत्यय कहलाता है? तद्धित प्रत्यय कहलाता है। उसी प्रकार उधर से पूछ ले कि धातु या क्रिया के साथ में प्रत्यय नहीं जुड़ता है तो कौन सा कहलाएगा? कृदंत प्रत्यय कहलाएगा। और उसके साथ में जुड़ता है तो क्या कहलाएगा आपका? सॉरी, नहीं जुड़ता है तो तद्धित प्रत्यय, जुड़ता है तो कृदंत प्रत्यय कहलाता है।
फिर इनके प्रकार कौन कौन से होते हैं? पांच प्रकार कृदंत के होते हैं, कर्तावाचक, कर्मवाचक, करणवाचक, भाववाचक, क्रियावाचक। कर्ता, कर्म, करण, तीन तो सीधा याद रखना। कर्ता, कर्म, क्रिया, भाव। कौन सा है? कर्ता, कर्म, क्रिया, भाव। ये क्या हो जाते हैं? पांच प्रकार हो जाते हैं। कर्ता, कर्म, करण, कर्ता, कर्म, करण, कर्ता, कर्ता, कर्म, करण और भाव और क्रिया। क्या हो जाता है? भाव और क्रिया हो जाता है। फिर हम पढ़ते हैं किसके अंतर्गत? आपके तद्धित के अंतर्गत। तो तद्धित में सात प्रकार होते हैं, कुछ जगह आपको छह भी प्रकार देखने को मिलेगा। सबसे पहले आता है कुछ स्थानवाचक भी होता है। कौन सा? स्थानवाचक भी होता है। जैसे भारत के साथ में ये तो भारतीय यानी स्थान का भी बोध हो रहा है कि नहीं, जैसे बनारसी, जोधपुरी, इस प्रकार शब्दों का प्रयोग होगा जिसमें हम विशेषण के बारे में पढ़ते हैं। ठीक है, उदयपुरिया, क्या उदयपुर से उदयपुरिया, जोधपुरिया, जयपुरिया, ऐसे तो आपको स्थानवाचक भी रूप देखने को मिलता है। तो उसमें मुख्यतः सबसे पहला था कर्तरीवाचक तद्धित प्रत्यय, दूसरा था भाववाचक, कौन सा? भाववाचक, स्त्रीवाचक, उनतावाचक, संबंधवाचक, अपत्यवाचक और अपत्यवाचक अर्थात संतान बोधक आ जाता है, गुण बोधक आ जाता है, संबंध बोधक आ जाता है। तो इस प्रकार करके सात प्रकारों के बारे में हमने अध्ययन किया था। सामान्य चीजें इसके अंतर्गत कुछ नहीं, पहले वाले नियम याद रखना, छह सात नियम थे, उसके बाद ये दो प्रकार थे आपके। और इसी के साथ में हम प्रत्यय का प्रकरण क्या हो जाता है मित्रों, हमारा पूरा हो जाता है। तो आज के अंक में बस इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद भाई।